नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। दिन में मनेगी ईद और शाम में सरहुल की शोभा यात्रा, रांची पुलिस मुस्तैद। प्रकृति पर्व सरहुल और ईद एक दिन 11 अप्रैल को मनाया जाएगा। इस दौरान शांति व्यवस्था में किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न नहीं हो, इसे लेकर रांची पुलिस और जिला प्रशासन मुस्तैद है। रांची में सरहुल पूजा के दौरान निकलने वाली शोभा यात्रा की सुरक्षा को लेकर रांची पुलिस ने अपनी सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने बताया कि सरहुल और ईद के दौरान विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए 2000 से ज्यादा पुलिस के जवान सुरक्षा में तैनात रहेंगे। इसके साथ ही मेन रोड सिरमटोली स्थित मुख्य आयोजन स्थल के आसपास ड्रोन कैमरे भी लगाए गए हैं, जिससे भीड़ पर नजर रखी जाएगी। थानों की पुलिस अलर्ट मोड पर है। थानों में क्यूआरटी भी तैनाती की गई है, जो आपात स्थिति में तत्काल कार्रवाई करेंगे। उन्होंने कहा कि डीएसपी और थानेदारों को सुबह से ही सरना स्थल और जुलूस के मार्गों पर गश्त लगाने का निर्देश दिया गया है। जुलूस में उपद्रव करने वालों के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। डीएसपी ने बताया कि कंट्रोल रूम के अलावा अल्बर्ट एक्का चौक पर भी एक कंट्रोल रूम बनाया जाएगा, जहां से पूरी स्थिति पर नजर रखी जाएगी। जितने भी अखाड़े से जुलूस निकाला जाएगा उसके सभी सदस्यों का मोबाइल नंबर नोट कर लिया गया है। सरहुल पूजा की सुरक्षा के मद्देनजर राजधानी में 2000 अतिरिक्त फोर्स की तैनाती की गई है। इसमें झारखंड जगुआर, महिला पुलिस रैफ, आईआरबी के जवान भी शामिल है। दूसरी तरफ शोभा यात्रा के दौरान मेन रोड में यात्री समेत अन्य सभी तरह के वाहनों के परिचालन पर रोक लगा दी गई है। शोभा यात्रा के दौरान कंट्रोल रूम से मॉनिटरिंग तो की जाएगी, प्रमुख स्थलों पर ड्रोन की भी तैनाती की गई है। कंट्रोल रूम से सभी पुलिसकर्मियों को यह सख्त निर्देश दिया गया है कि अगर कहीं भी सूचना मिलती है तो तुरंत इसकी सूचना संबंधित इलाके के डीएसपी और थानेदार को दे, ताकि समस्या का निदान किया जा सके। ईद का चांद देखने की अपील, रांची में ईदगाहों व मस्जिदों में नमाज का समय तय। झारखंड की राजधानी रांची की दो प्रमुख मुस्लिम धार्मिक संस्थाओं के प्रमुख ने लोगों से मंगलवार को ईद का चांद देखने की अपील की है। इस दिन रमजान माह की 29 तारीख है और इस दिन चांद नजर आने की संभावना रहती है। इस दिन चांद नजर आया तो मंगलवार को ही चांद रात होगी और बुधवार को ईद मनाई जाएगी। यदि इस दिन चांद नजर नहीं आया तो 10 अप्रैल को चांद देखा जाएगा और 11 को ईद का त्यौहार मनाया जाएगा। झारखंड में आज भी बारिश, बिजली का अलर्ट, तेज हवा चलने की भी संभावना। रांची का पारा 11 डिग्री गिरा, 12 अप्रैल से बढ़ेगा तापमान। झारखंड में अप्रैल के महीने में गर्मी से राहत मिल रही है। राज्य के पश्चिमी भाग में आज देर शाम बारिश के आसार हैं। सुबह कई जिलों में मौसम सामान्य नजर आया। आज हल्की बारिश के साथ साथ तेज हवा और वज्रपात की भी संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार आज कहीं कहीं आंशिक बादल छाए रहे। साथ ही मौसम अधिकतम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। दो दिनों की हल्की बारिश से रांची में दिन का पारा 11 डिग्री लुढ़क गया और अधिकतम तापमान 27.2 डिग्री पर पहुंच गया, जबकि दो दिन पहले रांची का तापमान 38 डिग्री पार कर गया था। 10 से लेकर 12 अप्रैल तक मौसम विभाग ने राज्य के दक्षिणी और मध्य भाग में बारिश की संभावना जाहिर की है। मौसम विभाग ने 12 अप्रैल तक के लिए अलर्ट जारी किया है। इस दौरान लोगों से सतर्क रहने की अपील की गई है।
हेमंत सोरेन से जुड़े जमीन घोटाले मामले में एक और गिरफ्तारी, ईडी ने मोहम्मद सद्दाम को किया अरेस्ट। झारखंड में जमीन घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने एक और गिरफ्तारी की है। मामले के तार झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी जुड़े हैं। इसी कथित जमीन घोटाला मामले में हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया था। जमीन हड़पने से जुड़े धन शोधन मामले में ईडी की ओर से यह तीसरी गिरफ्तारी की गई है। एक अधिकारी ने मंगलवार 9 अप्रैल को यह जानकारी दी। अधिकारी ने बताया कि ईडी ने हेमंत सोरेन से जुड़े जमीन घोटाले मामले में मोहम्मद सद्दाम को गिरफ्तार किया है। आरोप है कि हेमंत सोरेन के कब्जे वाली जमीन के दस्तावेजों की हेराफेरी मोहम्मद सद्दाम ने ही की थी। अधिकारी ने बताया कि झारखंड की राजधानी रांची में हुए जमीन घोटाले मामले में यह तीसरी गिरफ्तारी है। अधिकारी ने यह भी बताया कि मोहम्मद सद्दाम एक अन्य जमीन घोटाले मामले में पहले ही गिरफ्तार हो चुका है। अभी वह जेल में है। अब ईडी ने भी उसे गिरफ्तार कर लिया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। झारखंड में नगर निकाय चुनाव को लेकर हाईकोर्ट सख्त, कहा सरकार तीन हफ्ते में करे तारीखों का ऐलान। झारखंड में नगर निकाय के चुनावों के मसले पर राज्य सरकार को हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। जस्टिस एस चंद्रशेखर और जस्टिस नवनीत कुमार की बेंच ने राज्य में नगर निकायों के चुनाव की घोषणा तीन हफ्ते में कराने के सिंगल बेंच के आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। न्यायाधीश जस्टिस आनंद सेन की कोर्ट ने मामले में चार जनवरी को आदेश पारित किया था और राज्य की सरकार को तीन हफ्ते में नगर निकायों के लंबित चुनाव की घोषणा करने को कहा था। हालांकि इस आदेश के अनुपालन की मियाद खत्म हो चुकी है। राज्य सरकार ने इस आदेश को रद्द करने की मांग करते हुए अपील एलपीए दाखिल की थी। डबल बेंच ने इससे इनकार कर दिया था और सुनवाई के लिए दो हफ्ते के बाद की तारीख मुकर्रर की थी। एकल पीठ ने चार जनवरी को रांची नगर निगम की निवर्तमान पार्षद रोशनी खलको एवं अन्य की याचिका पर सुनवाई के बाद सरकार को दिए आदेश में कहा था कि नगर निकायों का कार्यकाल समाप्त होने के बाद भी चुनावों को लटकाए रखना संवैधानिक और स्थानिक ब्रेकडाउन है। सरकार तीन हफ्ते में चुनावों की तारीखों का ऐलान करे। बहरागोड़ा में देर रात जंगली हाथी ने तोड़ी घर की दीवार और छप्पर। बहरागोड़ा प्रखंड क्षेत्र के गोपालपुरम पंचायत अंतर्गत नंदरिया गांव में जंगली हाथियों ने अंजलि सिंह के घर में सोमवार को देर रात हमला कर दिया। इस दौरान अंजलि सिंह के घर में कोई नहीं था, सभी सदस्य रिश्तेदार के घर गए हुए थे। हाथी ने घर की दीवार तथा छप्पर तोड़कर घर में रखे धान और चावल को चट कर दिया। जानकारी के अनुसार रात को लगभग दो बजे जंगली हाथी जंगल से आकर घर पर धावा बोल दिया तथा घर में रखा धान चावल खा गए। गनीमत रही कि घर के लोग उस दौरान घर में नहीं थे। हाथी ने भरपेट खाने के बाद तोड़फोड़ मचाते हुए गांव से जंगल की तरफ चला गया। वहीं उन्होंने वन विभाग से मुआवजा दिलाने का मांग किया है। बताया जा रहा है कि बनकटिया जंगल में 22 की संख्या में जंगली हाथी कई दिनों से डेरा डाले हुए हैं। उधर वन विभाग की टीम लगातार हाथियों को भगाने के लिए जुटी हुई है।
इक्कीस को झामुमो की न्याय उलगुलान रैली में आएंगे राहुल गांधी, तेजस्वी यादव और दीपंकर कल्पना सोरेन ने संभाली कमान। झारखंड मुक्ति मोर्चा की ओर से 21 अप्रैल को धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में आयोजित होने वाली न्याय उलगुलान रैली की कमान झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने संभाल ली है। कल्पना सोरेन खुद ही आईएनडीआईए गठबंधन के नेताओं को फोन पर आमंत्रित कर रही हैं। अब तक कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, पंजाब के सीएम भगवंत मान सिंह, उद्धव ठाकरे, तेजस्वी यादव, दीपंकर भट्टाचार्य ने आने पर सहमति दे दी है। शेष अन्य नेताओं से संपर्क साधा जा रहा है। यौन शोषण का आरोप प्रदीप यादव के लिए बन सकता है चुनाव में रोड़ा, बेल पर है विधायक जी, कल है सुनवाई, निशिकांत ले रहे चुटकी। लोकसभा के चुनावी घमासान के बीच कांग्रेस ने सभी सीटों पर अपने पत्ते नहीं खोले हैं, जिसमें गोड्डा एक अहम सीट है। यहां के वर्तमान सांसद बीजेपी से निशिकांत दुबे हैं। वो विपक्ष के भूमिका में काफी मुखर रहते हैं। इस बात का इंतजार सभी को है कि गोड्डा से निशिकांत के सामने कांग्रेस किसे मैदान में उतारती है। गोड्डा से उम्मीदवारी की रेस में कांग्रेस की तरफ से पोड़ैयाहाट से विधायक प्रदीप यादव, महागामा विधायक दीपिका पांडे सिंह और पूर्व सांसद फुरकान अंसारी शामिल हैं। लेकिन कांग्रेस आलाकमान अभी तक तय नहीं कर पाया है कि आखिर कौन होगा गोड्डा से कांग्रेस का उम्मीदवार। कांग्रेस के पुख्ता सूत्रों की बात की जाए तो गोड्डा से फिलहाल प्रदीप यादव कांग्रेस की तरफ से पहले नंबर पर चल रहे हैं, लेकिन यौन शोषण का आरोप उनके टिकट के बीच रोड़ा बन सकता है। रांची और धनबाद में स्मार्ट मीटर के लिए जेबीवीएनएल अंठानवे करोड़ करेगा खर्च। राजधानी समेत धनबाद में स्मार्ट मीटर लगाया जा रहा है। झारखंड बिजली वितरण निगम का लक्ष्य है कि इस साल राजधानी रांची में स्मार्ट मीटर लगाने का कार्य पूरा कर लिया जाए। इसे लेकर जेबीवीएनएल ने साल 2024-25 में सिर्फ स्मार्ट मीटर पर अंठानवे दशमलव आठ छह करोड़ रुपए खर्च करने की योजना बनाई है। राजधानी रांची में स्मार्ट मीटरिंग के लिए इकसठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं के लिए 33 सदस्यीय कोर ग्रुप से सीनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का गठन, झारखंड के भी पांच खिलाड़ियों को मिली जगह। हॉकी इंडिया ने विगत माह पुणे में आयोजित चौदहवीं हॉकी इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप 2024 में प्रदर्शन के आधार पर देश के विभिन्न राज्यों की टीमों से चयनित होकर 60 खिलाड़ियों को चुना। इसके बाद इन्हें साई सेंटर बेंगलुरु आमंत्रित किया गया है। अनुभवी प्रशिक्षकों और चयनकर्ताओं की उपस्थिति में सात दिनों का विशेष प्रशिक्षण सह ट्रायल आयोजित कर उनमें से सर्वश्रेष्ठ तैंतीस खिलाड़ियों को चयनित कर सीनियर भारतीय महिला टीम कोर की घोषणा की। ये सब आगामी अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेंगी। इन तैंतीस सदस्यीय कोर ग्रुप में झारखंड की भी पांच महिला खिलाड़ियों की निक्की प्रधान, सलीमा टेटे, संगीता कुमारी, दीपिका सोरेंग और रोपनी कुमारी शामिल हैं। इन पांच खिलाड़ियों के अलावा झारखंड की एक और खिलाड़ी ब्यूटी डुंगडुंग पूर्व से भारतीय टीम में है और अभी बेंगलुरु में ही है। साथ ही वह पैर का इलाज करा रही हैं।
अतिक्रमण हटाओ अभियान, हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते रहे दुकानदार, सामान जब्त कर ले गए पुलिसकर्मी। ईद का त्यौहार साल में एक बार आता है, तीन चार दिन ही ईद के बाजार लगते हैं। इसके लिए निगम और जिला प्रशासन की ओर से कोई व्यवस्था भी नहीं की गई है। हम अपनी दुकान लगाएं तो कहाँ लगाएं? मेन रोड में सोमवार को अतिक्रमण हटाओ अभियान के दौरान सामान जब्ती के दौरान दुकानदार कुछ इस तरह ही ट्रैफिक पुलिस से मिन्नतें करते रहे। इनमें कई बुजुर्ग भी थे। वे हाथ जोड़कर पुलिस अफसरों व जवानों से मिन्नतें करते रहे, लेकिन किसी ने उनकी एक नहीं सुनी। जवानों व निगम कर्मियों ने सड़क पर दुकान लगाने वालों के सामान जब्त कर लिए। दरअसल ट्रैफिक पुलिस और नगर निगम ने सोमवार को मेन रोड व पुरुलिया रोड में अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया। ट्रैफिक डीएसपी के नेतृत्व में ट्रैफिक थानेदार व जवानों ने अभियान में हिस्सा लिया। अभियान के दौरान मेन रोड और पुरुलिया रोड में सड़क किनारे लगी दुकानों को भी हटवाया गया। इधर ट्रैफिक पुलिस ने कहा कि लगातार अभियान चलाकर बताया जा रहा है कि सड़क पर किसी तरह का अतिक्रमण नहीं करें। ठेला खोमचा लगाने वाले सभी लोगों को कई दिनों से मना किया जा रहा है कि वे सड़क से हट जाएं। इसके बाद भी दुकानदार अतिक्रमण कर दुकानें लगा रहे हैं। इस कारण ही सोमवार को अतिक्रमण करने वालों के खिलाफ अभियान चलाया गया। 19 वर्षीय युवक की मिली लाश, गला रेत कर हत्या करने की आशंका। चांडिल थाना क्षेत्र में हत्या का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। सोमवार की रात भी धारदार हथियार से गला रेत कर एक युवक की हत्या करने का मामला सामने आया। चांडिल थाना क्षेत्र के चैनपुर में मंगलवार को एक युवक की लाश बरामद किया गया है। युवक की लाश उसके घर के करीब आधा किलोमीटर दूर सुनसान जगह पर मिली है। मंगलवार की सुबह ग्रामीणों ने सुनसान जगह पर युवक की लाश देखी तो इसकी सूचना तत्काल उसके घर वालों के साथ चांडिल थाना की पुलिस को दी। घटना की सूचना मिलते ही चांडिल थाना की पुलिस तत्काल मौके पर पहुंची और छानबीन शुरू की। लाश मिलने के बाद पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई है। मृतक की पहचान चैनपुर निवासी बुद्धो मांझी के 19 वर्षीय पुत्र विनय मांझी के रूप में किया गया है। पुलिस रिमांड के बाद मौत से भड़का लोगों का गुस्सा, पलामू में शव रखकर किया जाम, पुलिस पर लगाया पीट पीट कर हत्या का आरोप। पलामू में हत्या के आरोपी अजय चौधरी की मौत पुलिस रिमांड के बाद तबीयत बिगड़ने से हो गई। उसका शव रिम्स से सोमवार की रात उसके घर चैनपुर थाना क्षेत्र के कल्याणपुर में लाया गया। अजय की मौत से स्थानीय लोग आक्रोशित हैं। अजय की मौत का जिम्मेदार पुलिस को ठहराते हुए सैकड़ों लोग मंगलवार की सुबह सड़क पर उतर गए। अजय के शव को शाहपुर कोयल नदी पुल पर रखकर जाम कर दिया। सुबह सात बजे से नौ बजे तक दो घंटे सड़क जाम रहा। अजय की मौत के बाद से ही पुलिस को हंगामा होने की आशंका थी। पुलिस ने मुख्य सड़क पर आने से प्रदर्शनकारियों को रोकने का प्रयास किया, मगर कल्याणपुर के मार्ग पर लगाए गए बैरिकेडिंग को तोड़ते हुए पुलिस को धक्का देते हुए लोग शव लेकर आगे बढ़ गए। इस दौरान पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। अजय की मौत के दोषियों पर कार्रवाई की मांग लोग कर रहे थे। सड़क पर टायर जलाकर लोगों ने विरोध जताया। ग्रामीणों का कहना है कि रिमांड पर लेने के बाद पुलिस ने उसे पीटा, जिससे तबीयत बिगड़ गई और रिम्स ले जाने के दौरान ही मौत हो गई।
सिविल कोर्ट में असिस्टेंट व क्लर्क के चार सौ अड़तीस पदों के लिए वैकेंसी। झारखंड के सभी सिविल कोर्ट में असिस्टेंट व क्लर्क के चार सौ अड़तीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। इसके लिए झारखंड हाईकोर्ट ने विज्ञापन निकाला है। दोनों पदों के लिए स्नातक के साथ कंप्यूटर में डिप्लोमा जरूरी है। अनारक्षित पुरुष आवेदकों के लिए एक सौ तीस पद तथा महिलाओं के लिए चार पद आरक्षित होंगे, जबकि एसएससी के लिए अंठावन पद तथा चार पद महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। एसटी के लिए एक सौ तैंतालीस पद तथा पाँच पद महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। बीसी वन के लिए अड़तीस पद तथा एक पद महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। बीसी टू के लिए चौदह तथा आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए सत्ताईस, दिव्यांग के लिए तेरह तथा खेल कोटा के लिए एक पद के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को अनारक्षित पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र इक्कीस वर्ष तथा अधिकतम उम्र पैंतीस वर्ष तथा महिलाओं के लिए अड़तीस वर्ष होनी चाहिए। इसी प्रकार बीसी वन व बीसी टू के पुरुषों के लिए सैंतीस वर्ष तथा महिलाओं के लिए अड़तीस वर्ष, एस टी एस सी महिला व पुरुष के लिए चालीस वर्ष, दिव्यांग को उम्र सीमा में दस तथा भूतपूर्व सैनिकों को उम्र सीमा में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, योगी आदित्यनाथ की होगी चुनावी सभा। पलामू लोकसभा क्षेत्र से भेजा गया प्रस्ताव। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी सहित कई स्टार प्रचारक लोकसभा चुनाव में झारखंड के पलामू लोकसभा के इलाके में चुनावी जनसभा करेंगे। इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी की ओर से एक प्रस्ताव आलाकमान को भेजा गया है। पलामू लोकसभा सीट पर तेरह मई जबकि चतरा लोकसभा क्षेत्र में बीस मई को चुनाव होना है। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व में पलामू के इलाके में चुनावी जनसभा आयोजित करने के लिए स्टार प्रचारकों का प्रस्ताव मांगा था। इसी प्रस्ताव में पलामू के इलाके में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के नाम का प्रस्ताव दिया गया है। बड़े हादसे का शिकार होते होते बची वंदे भारत, ड्राइवर ने लगाई इमरजेंसी ब्रेक। बड़े हादसे का शिकार होते होते बची वंदे भारत, ड्राइवर ने लगाई इमरजेंसी ब्रेक। विस्फोट की भी आवाज आई, चालक को इसका एहसास हुआ। उसने इमरजेंसी ब्रेक लगाते हुए हजारीबाग रोड स्टेशन पर ट्रेन रोक दी। ट्रेन के रुकते ही कई यात्री प्लेटफॉर्म पर उतर आए। इसी बीच बारिश भी शुरू हो गई। जानकारी मिलते ही रेल अधिकारी और कर्मचारी पहुंचे। करीब पंद्रह मिनट के बाद चिंगारी पर नियंत्रण पाया गया। रात आठ बजकर सैंतालीस मिनट पर ट्रेन रांची के लिए रवाना हो गई थी। स्टेशन अधीक्षक एस एन भट्टाचार्य ने बताया कि ट्रेन को तत्काल ठीक कर गोमो स्टेशन भेजा गया। इलेक्टोरल बॉन्ड सदी का सबसे बड़ा घोटाला, केंद्रीय एजेंसी का दुरुपयोग कर कारोबारियों से लिया एक्सटॉर्शन। विजय हांसदा। राजमहल से झामुमो सांसद विजय हांसदा ने इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर तीखा प्रहार केंद्र और भाजपा पर किया है। सांसद ने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड से चंदा सदी का सबसे बड़ा घोटाला है। ये केंद्रीय एजेंसी का दुरुपयोग कर एक्सटॉर्शन मनी यानी जबरन वसूली का जरिया है। गोड्डा के सुंदर पहाड़ी में बूथ स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन के दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए ये बातें कही हैं। लोकसभा चुनाव की तारीख ज्यों त्यों नजदीक आ रहा है। पक्ष हो या विपक्ष, एक दूसरे पर जुबानी हमला शुरू हो चुका है। विभिन्न दलों के प्रत्याशी और संभावित उम्मीदवार लगातार एक दूसरे पर हमलावर है। इसी क्रम में सोमवार को सुंदर पहाड़ी में बोआरी जोर के दौर पर पहुंचे झामुमो सांसद विजय हांसदा ने भाजपा पर बड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार पर सेंट्रल एजेंसियों का दुरुपयोग कर कारोबारियों से जबरन चंदा वसूली का बड़ा आरोप लगाया। बोकारो में ग्यारह लाख उन्नीस हजार रुपए जब्त, हरला में ऑटो से सात लाख चौवन हजार रुपए और बरमसिया में बाइक से तीन लाख चौसठ हजार बरामद। बोकारो में सोमवार को दो थाना क्षेत्र से कुल ग्यारह लाख उन्नीस हजार पाँच सौ रुपए जब्त किए गए हैं। पैसों की यह बरामदगी हरला थाना और बरमसिया ओपी क्षेत्र से की गई है। आज सुबह बरमसिया ओपी क्षेत्र के चकनाका से तीन लाख पैंसठ हजार रुपए जब्त हुए हैं। वहीं हरला थाना पुलिस ने थाना के पास ही जांच के दौरान सात लाख चौवन हजार पाँच सौ रुपए बरामद किए। सभी पैसे जिले के बड़े पदाधिकारियों को सौंप दिया। जानकारी के मुताबिक हरला थाना मोड़ के पास जांच के दौरान ऑटो से जा रहे एक यात्री से सात लाख चौवन हजार पाँच सौ रुपए जब्त किए गए हैं। इस संबंध में थाना प्रभारी अनिल कक्षक ने बताया कि जिससे पैसे की बरामदगी की गई है वह सेक्टर नौ का रहने वाला है। उसका नाम महेश कुमार दास है। वह ऑटो से बैंक जा रहा था। वहीं महेश ने बताया कि रुपए वह बैंक में जमा करने ले जा रहे थे। कोई कागजात नहीं दिखा पाने पर रुपए जब्त कर लिए गए। खूंटी में लक्ष्मीकांत वाजपेयी की चुनावी बैठक, कहा भाजपा में परिवारवाद नहीं चलता, यहाँ महिलाओं को आगे बढ़ाने का मौका मिलता है। हर बूथ पर कमल का फूल है। हमारा प्रत्याशी नरेंद्र भाई मोदी है, इसका प्रचार करें, कोई स्थानीय प्रत्याशी नहीं होगा। ये बातें खूंटी के भाजपा कार्यालय में लोकसभा चुनाव प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कही। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व काल में परिवारवाद नहीं होगा। किसी सांसद की पत्नी, बहन और बेटी को टिकट नहीं मिलेगा, बल्कि भाजपा महिला मोर्चा के कार्यकर्ताओं को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। सोमवार को खूंटी दौरे पर पहुंचे पार्टी के प्रदेश सह चुनाव प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने यहां पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। इसके जरिए उन्होंने सभी से लोकसभा चुनाव में जान लगा देने की अपील की है। उन्होंने केंद्र सरकार की उपलब्धियों को गिनवाते हुए कहा कि पीएम मोदी ने अपने शासनकाल में विभिन्न राज्यों में मौजूद मंदिरों को व्यवस्थित करने का काम किया है, जो आज तक देश में मंदिरों को व्यवस्थित करने का कार्य नहीं किया गया था। आठ सौ अट्ठासी करोड़ की गढ़वा बाईपास में कब्रिस्तान के ऊपर फ्लाईओवर का निर्माण लटका। रेहला गढ़वा बाईपास का काम लगभग पूरा हो चुका है, लेकिन अभी भी बाधा बरकरार है, जिस वजह से सड़क को पूरी तरह से चालू करने में दिक्कत हो रही है। गढ़वा के अचला नवडिया गांव के कब्रिस्तान के पास अब तक न रोड बन सका, न ही अभी तक फ्लाईओवर का निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ है। वहीं इसी रोड पर एक सेक्शन में एक आरओबी बनाने का काम चल रहा है। रेलवे जब जब एनओसी देता है तब इसका कुछ निर्माण कार्य शुरू होता है, फिर बंद कर दिया जाता है। ऐसे में इसमें भी विलंब हो रहा है। इंजीनियरों ने इस सड़क का निरीक्षण किया। विश्व हिंदू परिषद वहां लगातार फ्लाईओवर निर्माण कार्य किए जाने का विरोध कर रहा है। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल NEWS JHARKHAND पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।